Hello everyone, I welcome you all to our channel. तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बीएड को लेकर के। बीएड का डिस्टेंस बैच जो कि जामिया मिल्लिया इस्लामिया का ओपन हो चुका है, CDOE का centre for distance and online education. इन्होंने PROSPECTUS को रिलीज कर दिया है 24 जनवरी वाले बैच की। इसमें क्या क्या है उसके बारे में बात करेंगे, कंप्लीट डिटेल में समझेंगे कि आखिर कौन कौन सी चीज़ें इसमें हैं। तो सबसे पहले क्या है कि इसमें हम बात करते हैं डेट की। तो फॉर्म जो है वो 12 तारीख को ही अवेलेबल हो गया था। लास्ट डेट जो है वो 29 तारीख है। इसमें हम लोग साथ साथ इसके सिलेबस को भी देखेंगे क्या आखिर सिलेबस क्या क्या है, आपको कैसे पढ़ना है, क्या करना है, नहीं करना है, ईच एंड एवरीथिंग को डिस्कस करेंगे। Last date for JMI form जो है वो 29 फेब है, उससे पहले आपको फिल कर लेना है, तो आपके पास 4 दिन बचा हुआ है। डेट ऑफ इंटरेस्ट 10 मार्च को आपका टेस्ट होगा, तो 10 मार्च को देखिए इसमें पॉसिबिलिटीज ज्यादा है क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स ज्यादा है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। Declaration of the test result जो कि 20 मार्च को डिक्लेयर कर दिया जाएगा, मतलब आपके पास मुश्किल से 20 दिन बचेंगे। आते हैं मिनिमम एलिजिबिलिटी क्या है इसकी, तो आपके पास बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए या मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए साइंस, सोशल साइंस, कॉमर्स या ह्यूमैनिटीज में, ठीक है। 5% रिलैक्सेशन दिया जाएगा for the S C, S T and O B C non creamy layer students, यानी एनसीएल इसकी अर्निंग जो है 8 लाख से कम है उनके लिए, as per the rules of the central government, ठीक है। Train in the service of teacher in elementary education, candidates who have completed NCTE recognised 2 years programme, DElEd, या अगर कोई आप लोग कर चुके हैं तो आप उसके थ्रू भी एलिजिबल हो सकते हैं कि जिन्होंने NCTE recognised 2 years education programme जैसे डीएलएड कर रखा है, बीएलएड, ठीक है, बीटीसी या जेबीटी ये सब कर रखा है through face to face mode, तब वो एलिजिबल है। साथ साथ all candidates must appear in the entrance test conducted by CDOE Jamia New Delhi. Okay, तो ये चीज हो गई। अब इसका ड्यूरेशन क्या है वो समझ लेते हैं। 2 से 5 साल का ड्यूरेशन है। मोड ऑफ एडमिशन क्या होगा, तो एंट्रेंस टेस्ट से होगा। रजिस्ट्रेशन फी 1500 रुपये है, 20,000 रुपये सालाना आपका लगेगा, ठीक है। इसके अलावा 2 घंटे का पेपर होगा। नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो होंगे वो टोटल 100 क्वेश्चंस होंगे, 1 मार्क्स एवरी करेक्ट आंसर पे होगा, मैक्सिमम मार्क्स 100 है। साथ साथ यहाँ पे सिलेबस भी डिफाइन कर दिया गया है। अगर आपको सिलेबस को थोड़ा डिटेल में समझना है तो इस पे हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, तो आप उसको जरूर से जाके चेकआउट कर सकते हैं। अभी के लिए इसमें क्या है, तो जनरल इंग्लिश 10 मार्क्स का है। आप आई बटन पे भी क्लिक करके आप उस पर जाके वीडियो को देख सकते हैं। लॉजिकल एनालिटिकल रीजनिंग 20 मार्क्स का है, एजुकेशनल जनरल अवेयरनेस 25 मार्क्स का है, टीचिंग लर्निंग एंड स्कूल्स 25 मार्क्स का है, एनी ऑफ द फॉलोइंग 20 मार्क्स का, यानी math, social science, social science, English, Hindi, Urdu जो भी है। सो ओवरऑल थिंग ये है, 500 रुपये इसकी टोटल नंबर ऑफ सीट्स जो है वो 500 है। एंट्रेंस टेस्ट सिर्फ और सिर्फ दिल्ली में होगा और कहीं पर भी नहीं होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। No application form will be accepted after the last date of the submission, यानी 29 मार्च के बाद कोई, 29 फरवरी के बाद कोई भी एप्लीकेशन रिसीव नहीं की जाएगी। साथ साथ applicants are hereby to advised To read in the read information given carefully and ensure their eligibility before submission one of the application. Online admission form आपको मैंने सारी चीज़ें बता ही दी ऑलरेडी, तो आप देख सकते हो। Each learner support centre can have maximum 50 student. जितने भी लर्नर सपोर्ट सेंटर होंगे उसमें 50 स्टूडेंट्स होंगे। LSC will be allotted to each and every applicant strictly on the basis of the merit of the entrance test conducted by CDOE. तो CDOE में जो एंट्रेंस टेस्ट होगा उसके बेसिस पे ही आपको प्रोवाइड की जाएगी लर्निंग सपोर्ट सेंटर। अब लर्निंग सपोर्ट सेंटर वो डिपेंड करेगा। अभी जो जामिया मिल्लिया इस्लामिया के शेखुल जामिया यानी वाइस चांसलर जो है वो इकबाल साहब हैं। उसके बाद
जैसा कि हम लोग बीएड के बारे में ही बात कर रहे थे, तो इसमें क्या है, लर्नर सपोर्ट सेंटर है। लर्नर सपोर्ट सेंटर क्या है, ये 50-50 लोगों का ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स को वहाँ पे सपोर्ट किया जाएगा अदर अदर चीज़ों से रिलेटेड। तो लर्नर सपोर्ट सेंटर आखिर किसके लिए है, सिर्फ डिस्टेंस मोड वाले स्टूडेंट्स के लिए है। इसमें क्या दिया जाता है, academic as well as administrative support दी जाती है जो भी बच्चे यहाँ एडमिशन लेते हैं उनके लिए, मतलब कि जो भी बच्चे बीएड में एडमिशन लेंगे उन सबके लिए यहाँ पे सपोर्ट किया जाएगा। साथ साथ इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट कुछ भी डिसीजन लिए जाते हैं, कोई भी अगर नोटिस होती है, वो सब कुछ यहीं से आता है। इंपॉर्टेंट सर्कुलर नोटिफिकेशन यहीं से आपको नोटिस बोर्ड पे आएगा। साथ साथ आपको यहीं से असाइनमेंट के बारे में भी पता चलेगा, सबमिशन ऑफ द एग्जामिनेशंस के बारे फॉर्म के बारे में भी पता चलेगा, डेट शीट भी यहीं से निकल के आएगी, list of admitted students, declaration of the results, आपके रिजल्ट्स भी यहीं से आएंगे। साथ साथ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज जैसे कि learner support centre, annual day, sports day, ये सब कुछ यहीं से होकर के आएगा। सो ओवरऑल थिंग जितनी भी होगी लर्नर सपोर्ट सेंटर के थ्रू ही होगी। उसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट थिंग जो आता है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो है कॉन्टैक्ट नंबर। अगर आपको इसमें कुछ अगर डाउट होता है तो आप सीधा क्या कर सकते हो, कॉन्टैक्ट डिटेल्स पे जाके आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको जरूर से सारी चीज़ों में हेल्प की जाएगी। साथ साथ अगर आपको उसमें भी दिक्कत है तो आप क्या कर सकते हो, विजिट कर सकते हो गेट नंबर 20 जामिया मिल्लिया इस्लामिया, और यहाँ पे जाकर के आप डिस्कस कर सकते हो। अदरवाइज आप यहाँ पे मेल भी कर सकते हो admission at the rate J M I C O E dot in पे, यहाँ से आपको मेल पे भी आपको सपोर्ट किया जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट पार्ट जो है, अ, इसके अलावा अगर आपको कुछ गाइडलाइंस या कुछ अगर आपको चेक करना है तो आपको रेगुलर विजिट करना होगा J M I dot A C dot in oblique C D O E, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, आपको एप्लीकेशंस जो आपको फिल करनी है उसकी जो एप्लीकेशन फ़ी है वो 1500 रुपये है, जो कि आपको एक बार पे करनी होगी स्टार्टिंग पे ही। उसके बाद एप्लीकेशन फ़ी पे करने के बाद इसमें कुछ भी रिफंड नहीं होगा, इसको ज़रूर से ध्यान रखिएगा, ठीक है। और पैसे तभी सिर्फ वापस होंगे अगर वो ट्रांजैक्शन फेल हुआ होगा तभी, अदरवाइज वो पैसे वापस नहीं किए जाएंगे अगर आपने एक बार पेमेंट कर दिया। आप एग्जामिनेशन दो ना दो उससे कोई मतलब नहीं है। साथ साथ उसके बाद आपको admit card and other things आपको प्रोवाइड की जाएगी। So I hope you like the video and if you like the video don't forget to subscribe the channel. तो मिलते हैं अगले वीडियो में।